हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बनाऊँगी shimla mirch. वो भी shimla mirch बनाऊँगी मैं आलू उबाल के। देखिए, अभी मैंने गैस, मैंने इंडक्शन पे रख दिए हैं और सिर्फ़ दो ही shimla mirch से छोटी छोटी छः प्याज है मेरी। इनको देखो स्लाइस करके रख लिया मैंने। shimla mirch और उसको, प्याज को। अब हमारा पहले से तेल हो रखा है, हमने इसमें प्याज डाल दी। प्याज डालने के बाद हम इसको हल्का सा ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, क्योंकि हम shimla mirch भी डालेंगे तो वो और मतलब अच्छे से ब्राउन हो जाएगी और। और हम देखिए इसमें मिला लेंगे। और shimla mirch तो ऐसी है जो बच्चों को बहुत पसंद आती है, और जो लोग नहीं खाते हैं वो इस तरीके से बनाएँ, आलू उबाल के बनाएँ, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। देखिए अब मैंने इसको ढक के रख दिया है। अब मेरे इधर मेरे आलू भी बॉयल हो गए हैं। आलू मैंने दो सीटी में करे, बीच में से कट, काट के रखे जिससे जल्दी उबल जाएँ। सारे मैंने आलू एक बॉयल में ट्रांसफ़र कर लिए। अब इसको मैंने देखो अच्छे से कितना अच्छा आलू हो गया, मैंने मैश करके रख लिए हाथ से ही। उसके बाद इधर देखो मेरी shimla mirch भी हो गई, अच्छे से पक गए दोनों चीज़ें। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। अब देखिए आलू कितना अच्छा मतलब लग रहा है दोनों। और ये बच्चे वह सब बहुत अच्छे से खाते हैं, बिल्कुल कुछ भी नहीं है, मतलब लाइट मसाले हैं, नमक मिर्च और ऐसा कुछ नहीं है कि एक्स्ट्रा कुछ भैया स्पेशल मसाले डाल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। पराठे और पूड़ी से खाइए आप, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें मैंने मिर्च डाली, जो ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं वो तेज़ डाल लें। और मैंने नमक मिला दिया। नमक मैंने पहले भी मैं डाला था, जिससे shimla mirch और प्याज आसानी से पक जाए, इसलिए मैंने नमक थोड़ा ही डाला। अब मैं इसको ढक के रख दूँगी। अब थोड़ी देर में देखूँगी मैं मेरा shimla mirch देखिए कितना अच्छा एकदम मतलब वो बैटर कितना अच्छा तैयार हो गया ये। या पूड़ी पराठे से खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। जो बच्चे shimla mirch नहीं खाते हैं वो इस तरीके से बनाएं, बहुत अच्छा। बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं हम, और बड़े भी खाते हैं इसे शौक़ से। देखिए कितनी अच्छा लग रहा है देख के, मेरे तो मुंह में पानी आ गया, आपके मुंह में पानी आया नहीं। देखिए कैसा लगा मेरा ये डिश। इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank.